अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जी तो स्टूडेंट्स, जितने भी 9th class, 10th class, first year, second year के स्टूडेंट्स हैं sindh board से या सूबा sindh से, उनके लिए गुड न्यूज़ है जो कि मैं आपके साथ अपनी इस वीडियो में शेयर करूँगी और बाकी बोर्ड से रिलेटेड भी कुछ अपडेट्स वगैरह हैं वो भी शेयर करूँगी। सो उससे पहले वो स्टूडेंट्स जो मेरे चैनल पर न्यू हैं और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thank you so much. जी तो स्टूडेंट्स, यहाँ स्क्रीन पर आप लोग इस वक्त देख सकते हैं कि गनी सर की एक ट्वीट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये ऑफिशियल ट्वीट है जो कि उन्होंने कुछ देर पहले ही की है और अगर किसी को इस न्यूज़ का सोर्स चाहिए तो मेरी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। अगर खुद भी आप डायरेक्टली जाकर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। sindh board के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा वेट था क्योंकि अभी तक sindh board के लिए भी कोई भी अपडेट्स वगैरह नहीं आई थी और ना ही कोई डेट्स वगैरह आई थी, ना स्केड्यूल्स वगैरह आए थे, ना डेट शीट्स वगैरह आई थी, ना ये बताया जा रहा था कि सिर्फ इलेक्टिव सब्जेक्ट के एग्जाम्स होंगे या बाकी सब्जेक्ट के भी एग्जाम्स होंगे। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है, जैसा कि मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि गनी सर की जो है वो मीटिंग हो रही है जिसमें board exams 2021 के टॉपिक पर काफ़ी डिटेल डिस्कशन हो रही है और आज फाइनलाइज किया जाएगा कि क्या प्रोसीजर होगा आपके एग्जाम्स का। सो, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 10th class के लिए भी डेट्स दे दी गई हैं और इसी तरह जो 12th class है उनके लिए भी डेट्स दे दी गई हैं। सूबा sindh में 10वीं जमात के इम्तिहानात 5 जुलाई और 12वीं जमात के इम्तिहानात 26 जुलाई से होंगे। यहाँ पर ऑफिशियली जो है वो मैंशन कर दिया गया है। बाकी इसके अलावा ये ये भी मेंशन कर दिया गया है जो आपका सिलेबस होगा वो जो स्मार्ट सिलेबस है या जिसे कंडेंस सिलेबस कहते हैं उसी में से होगा, यानी कि आपके पूरी पूरी बुक रेडी करने की या पूरी पूरी बुक प्रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं है, स्मार्ट सिलेबस में से ही आपके पेपर्स लिए जाएंगे। और बाकी इसके अलावा जो बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है वो ये है कि sindh board के जो स्टूडेंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज थे कि इनके सिर्फ इलेक्टिव सब्जेक्ट्स के एग्जाम्स होंगे या बाकी सब्जेक्ट्स के भी एग्जाम्स होंगे। सो यहाँ पर इनके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है कि आपके भी सिर्फ इलेक्टिव सब्जेक्ट्स के ही एग्जाम्स लिए जाएंगे। और अब ये क्वेश्चन कि इलेक्टिव सब्जेक्ट्स एक्चुअली होते क्या हैं, तो इस पर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना दी हुई है, उसमें मैंने बताया हुआ है कि 9th class के, 10th class के, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर के इलेक्टिव सब्जेक्ट्स कौन से होते हैं। सो, अगर किसी को नहीं पता इलेक्टिव सब्जेक्ट्स का तो मेरी वो वीडियो देख सकता है। अपनी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी और कमेंट्स में भी मैं अपनी उस वीडियो का लिंक दे दूँगी। और बाकी इसके अलावा ये पेपर की टाइमिंग भी बता दी गई है कि 2 घंटे का आपका पेपर होगा और बाकी इसके अलावा पेपर पैटर्न भी बता दिया है। सो इस ट्वीट से सब कुछ क्लियर हो जाता है। पेपर पैटर्न यहाँ पर 50% M C Qs, 20% आपके जो हैं वो लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे और 30% आपके शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे। सो इस ट्वीट से अब आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाते हैं। 10th class की और 12th class की डेट्स भी आ गई हैं। बाकी इसके अलावा ये कि आपको सिलेबस का भी बता दिया गया है और आपका ये पॉइंट भी क्लियर हो गया है कि आपके सिर्फ इलेक्टिव सब्जेक्ट्स के एग्जाम्स होंगे। पेपर की टाइमिंग भी यहाँ पर कंफर्म हो गई है, पेपर पैटर्न भी कंफर्म हो गया है। सो अब ये फाइनली जो है वो अपडेट्स हैं sindh बोर्ड्स के लिए और sindh के जितने भी बोर्ड्स हैं अब वो इन्हीं इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे, इन्हीं इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग अब उनके पेपर्स वगैरह होंगे। सो, अब तमाम बोर्ड्स के लिए अपडेट्स वगैरह आ गई हैं। sindh के जितने भी बोर्ड्स हैं उनके लिए भी अपडेट्स आ गई हैं। इसी तरह फेडरल बोर्ड की भी अपडेट्स वगैरह आ गई हैं और इसी तरह के पी के के भी जितने भी बोर्ड्स हैं उनके लिए भी अपडेट्स वगैरह आ चुकी हैं। फाइनली डेट्स वगैरह आ चुकी हैं, स्केड्यूल्स वगैरह आ चुके हैं। sindh board की भी डेट शीट कमिंग 1-2 दिन तक आ जाएगी। अब सिर्फ पंजाब बोर्ड की तरफ से एग्जैक्ट डेट्स वगैरह और स्केड्यूल्स वगैरह और डेट शीट्स वगैरह आना बाकी हैं।
और जैसा कि मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया है कि आज पीबीसीसी की भी मीटिंग थी, आज या कल में एक दो दिन के अंदर अंदर जो है पंजाब बोर्ड के लिए भी स्केड्यूल्स वगैरह और डेट शीट्स वगैरह फाइनलाइज होकर आ जाएंगी। सो ये थी अभी तक की अपडेट्स। मजीद अपडेट्स के लिए इन टच रहें। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, thank you so much.